किन किन कमाई पर टैक्स लगता है, ये बताइए।
देख, पहली चीज़ तो ये कि है ना आ, ये सबके दिमाग में थोड़ा माइंड ब्लॉक होता है कि टैक्स ये बड़ा मुश्किल काम है, ये सीए का ही काम है। ऑफ कोर्स सीए का काम है, इसमें कोई डाउट नहीं, लेकिन उतना मुश्किल नहीं है। आप थोड़ा सा मतलब है ना कंसंट्रेशन के साथ सुनेंगे, समझेंगे तो आपको आ जाएगा। सो, अगले आधे घंटे में मैं आपको इतने आसानी से बताने वाला हूं कि आपको समझ में आ जाएगा। क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी है। एक आ, समय, दूसरा दर, और तीसरा किस तरह के खर्चे डिडक्शन के तौर पर। ये तीन खास चीजें जो हम आधे घंटे में आपको बताएंगे। अब सबसे पहला सवाल, पांच तरह की अलग अलग कमाई होती है stock market से जिस पर आपको टैक्स देना होता है। पहला डिविडेंड, दूसरा अगर आपने शेयर इंट्राडे में खरीदे बेचे, कैश मार्केट में इंट्राडे में लिया, आज कोई लिया स्टॉक दिन में बेच दिया तो इंट्राडे कमाई। तीसरा आपने आज लिया, कल परसों कुछ दिनों में बेचा शॉर्ट टर्म के तौर पर, तो उसको कहते हैं शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। चौथा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, जो आपने लंबे समय के लिए रखा और उसके बाद बेचा, उस पर कोई प्रॉफिट लॉस होना। और पांचवा वायदा कारोबार के ट्रेड, एफएनओ के, एफएनओ के ट्रेड फ्यूचर्स हो गए, ऑप्शंस हो गए, जो भी हो गए, ये पांच तरह के ट्रेड डायरेक्ट ट्रेड से रिलेटेड, और दो और जो म्यूचुअल फंड से रिलेटेड है।
इन पे हम आगे, हाँ।
अगर आप इक्विटी म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हैं या डेट म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हैं, तो बेसिकली डायरेक्टली पांच ऐसे ट्रेड्स हैं जिन पर आपको stock market में आप कोई भी ट्रेड करते हैं तो उन पर आपको टैक्स लगता है। तो इनको हम विस्तार से एक एक करके करेंगे।
ओके, चलिए, तो हमने ये समझ लिया पांच तरह की ब्रॉडर कमाई होती है। डिविडेंड, डिलीवरी बेचने खरीदने पर, short term capital gains tax, आगे long term capital gains tax, intraday and of course वायदा कारोबार से जो जुड़ी कमाई होती है।